नमस्कार दोस्तों आगत्याब का आज के इसने वीडियो में मैं बात कर रहा हूं बिहार इंटर एडमीशन दो हजार चैप्स से मतलब एक दो दिन से इसका विट कर रहे थिक्षकal आएगा कव आईगा वागा और इस लिस्ट में हम लोग कैसे करेंगे कि मेरा किस इंपीमेंशन लीचोड हो रहा है कि मतलब आपको किस सेख़्यशन होगा क्योंगि पिछली बार तो इसकूल के अलावा कॉले में selection आगया है तो इसके बहुत सारे क्यों कि पीछे इससे पहले क्या हो गया था कि आपको तो फॉर्म मतलब अभी तक फिल होई रहा था क्योंकि जो कंपार्टमेंटल वाले कंडिडेट थे जो कंडिडेट जो पीछे से पर दिया गया है कि आप यहां पर जाएगा या आपका नहीं करना इसका कहने के मतलब थोरा पर रुट्यों पर नियेगा तभी समझ पाएगा अगर में सुने मेरा बात और सिधे डालट किये चले तो मुझे नहीं लगता कि फिर आप आगे समझ पाईएगा जो कंडिडेट का नाम इस लिस्ट में आज आएगा ध्यान दीजाएगा दूस्तों जो भी कंडिडेट इस लिस्ट में नाम आज के देख लेंगे अपना कि मेरा इस लिस्ट में नाम है फर्स्ट लिस्ट में नाम है वही कंडिडेट को साथ जून से बारा जून के बीच मे एडमिस्शन कराना होगा ठीक है जो गांडीडेट का नाम नहीं आएगा तो इसके लिए गावराणई की बाद हम उसके लिए कि निकलेगा उसकेंडर लिस्ट में अनकासण होगा तो जीसरे की मेरा नाम नहीं ठीक है और आपका गलती से उस स्कूल में नहीं करवाते हैं उनके लिए स्लायड अप का आता है जो चालू चाल जाएगा तो जो कर दिश्र लिश्ट में से किसी में भी नाम नहीं आता है जिए दिए दिए दूस्त को लिए करता है तो कोई घवरानी की बात नहीं है जो थर्ड लिस्ट आएगा दोस्तो उसमें आ गया तो सही है नहीं तो फिर आपको फाइनल जॉब को यहां अब दिखा रहा है अगर पहले से पौर्म बा रहे होंगे तो आप से मिल जागा जाली होगा और इसके बाद यहां पेस का फास्वानल जो आपको दिया गया है यह इसमें जो डोकुमेंट से मिल गया होग तो मारक अच्छन मिलता है तो उस जाती का आपको जाती प्रमानपत लगेगा और अन्य जो डोकुमेंट इस पर दिखाए जाएगा वह आपको वहां पर देना होगा ठीक है इतना सारा डोकुमेंट आपको लगना है तो आपको वह सब दोश्तो जाती आवाशी आधार काड आपका जो है बैंक अकाउंट लगता है तो इतना सारा डोकॉमेंट से आपका असानी से पहो जाएगा इसके बाद इसको भी आपको डाउनलोड करना तो आप फर्स्ट मेरित यहां पर यह जो आपस दिख रहे हैं फर्स्ट मेरिट डाउ इस पर जैसे किलिक किया दोस्तों तो कुछ इस परकार का इंटरफेस खुल जाएगा आपको ठीक है तो यह जो इंटरफेस खुल जाएगा दोस्तों इसी में आपको जो रिसीविंग मिला था दोस्तों जो आपको रिसीविंग आपके पास होगा जब अपने फॉर्म फिल लिए तो वो रिफ्रेंस नमबर वो बार कोड नमबर आपको इस भर देना है अपना मबाईल लंबर और आपका जो यह जो इन ड़ब के जाए दूस्टो नीचे में आपको oserिटा जाएगा मुख की स्टील में ऑगया तो नहीं आए नहीं है तो सब्सक्राइब करेंगे तो इसका नाम जाएगा उनको यह first-page प्रिंट-ओड कर ले ना होगा तो दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब कॉमेंट जरूर कीजिएगा ताकि मैं आपको इस परकार का वीडियो बनाके बताता रहूं थैंक दोस्तों